एक व्यक्ति ने j krishnamurti से भय के बारे में एक प्रश्न किया। उसने पूछा कि मैं भय से कैसे छुटकारा पाऊं जो मेरे सारे कार्यकलापों को प्रभावित कर रहा है। तब j krishnamurti ने कहा, यह एक बहुत जटिल प्रश्न है और इसके लिए भरपूर ध्यान की आवश्यकता है। और यदि हम एक एक कदम साथ चलते हुए इसकी पूरी तरह छानबीन नहीं कर पाए, इसे पूरी तरह समझ नहीं पाए, तो इस परिचर्चा के छोर तक पहुंचते पहुंचते इससे छुटकारा नहीं पा सकेंगे। भय से हम क्या समझते हैं? किस चीज का भय? भय अनेक तरह के होते हैं, किंतु यहां हर एक का विश्लेषण करने की हमें आवश्यकता नहीं है। फिर भी हम देख सकते हैं कि भय हम में तब प्रवेश कर जाता है जब संबंध की हमारी समझ अधकचरी रहती है। संबंध केवल लोगों के बीच ही नहीं होता, बल्कि हमारे और प्रकृति के बीच, हमारे और संपत्ति के बीच, हमारे और अवधारणाओं के बीच भी होता है। और जब तक यह संबंध पूरी तरह समझ नहीं लिए जाते, तब तक भय बना ही रहता है। जीवन संबंध ही तो है। हमारे होने का अर्थ ही है संबंधमय होना। बिना संबंध के जीवन है ही नहीं। अलगाव में, अलग थलग रहने में कोई जीवित नहीं रह सकता। और मन जब तक अलगाव की तलाश में रहेगा, तब तक उसमें भय रहेगा ही। इस प्रकार भय का अपना कोई अस्तित्व नहीं होता, बल्कि वह हमेशा ही किसी न किसी चीज से जुड़कर रहता है। अब प्रश्न यह है कि भय से छुटकारा कैसे पाया जाए। पहली बात तो यह है कि जिस चीज पर काबू किया जाता है उसे काबू में बनाए रखने का हमें निरंतर प्रयास करना पड़ता है। किसी भी समस्या पर काबू पा लेना या जीत हासिल कर लेना स्थायी रूप से संभव नहीं हो सकता। समस्या को समझा तो जा सकता है, किंतु उसे जीता नहीं जा सकता। ये दोनों बिल्कुल भिन्न प्रक्रियाएं हैं और समस्या पर काबू करना तो और भी गड़बड़ी व खलबली पैदा करता है, और भी भय पैदा करता है।
किसी समस्या की रोकथाम करना, उसकी नकेल कसना, उससे भिड़ जाना या उसके विरुद्ध सुरक्षा खड़ी कर लेना, यह तो द्वंद्व को और भी बढ़ाना है। जबकि हम यदि भय को समझ सकें, इसमें कदम कदम जाते हुए इसके छोर तक पहुंच सकें, इसमें जो कुछ है उसे ढूंढ सकें, तो भय फिर कभी भी और किसी भी रूप में लौट कर नहीं आएगा। और आशा करता हूं कि हम यहां कर सकते हैं बैठकर ही। जैसा कि मैंने कहा, भय का अपना कोई अस्तित्व नहीं होता, यह केवल किसी चीज से जुड़कर रहता है। भय से आखिर हमारा तात्पर्य क्या है? अंततोगत्वा तो हम न रहने से डरते हैं, कुछ न बन पाने से डरते हैं। तो जब न रह जाने का भय होता है, आगे न बढ़ पाने का भय होता है, या अज्ञात का भय, मृत्यु का भय होता है, तब क्या कोई दृढ़ संकल्प करके, कोई निष्कर्ष निकाल करके या उसे पसंद नापसंद करके उस भय पर काबू पाया जा सकता है? बिल्कुल भी नहीं। केवल दमन करना, उसे अलौकिक बना देना या उसके बदले कुछ और रख देना तो विरोध प्रतिरोध को ही बढ़ाता है। तो भय को किसी भी तरह के नियम धर्म द्वारा, किसी भी तरह के रोध प्रतिरोध द्वारा काबू में नहीं किया जा सकता। न ही भय का कोई जवाब ढूंढ लेने या उसकी केवल बौद्धिक या शाब्दिक व्याख्या कर लेने भर से भय से मुक्त नहीं हुआ जा सकता। आखिर हम डरते किस बात से हैं? क्या हम तथ्य से डरते हैं या फिर उस तथ्य के बारे में बनी हुई धारणा से डरते हैं? इस बिंदु पर ध्यान दीजिए। क्या हम किसी चीज के यथावत स्वरूप से डरते हैं या उसके बारे में जो हम सोच लेते हैं उससे डरते हैं? उदाहरण के लिए मृत्यु को ही लीजिए। क्या हम मृत्यु से डरते हैं या मृत्यु के विचार से डरते हैं? तथ्य एक चीज है और उस तथ्य के बारे में विचार करना बिल्कुल अलग चीज है। क्या मैं मृत्यु शब्द से डरता हूं या इसके तथ्य से?
चूंकि मैं इस शब्द से ही, इसकी अवधारणा से ही डरता हूँ, अतः मैं तथ्य को समझता ही नहीं, मैं तथ्य की ओर देखता तक नहीं, मैं उससे कभी कोई सीधा संबंध रखता ही नहीं। कोई भय न हो, ऐसा केवल तभी हो सकता है जब तथ्य से हमारा सीधा सीधा कम्युनियन हो जाए, उससे हम जुड़ जाएं। किंतु यदि तथ्य से मेरा सीधा रिश्ता कायम नहीं रहता तो भय आ जाता है, और तथ्य से सीधा रिश्ता तब तक कायम नहीं हो सकता जब तक उस तथ्य के बारे में मुझ में कोई अवधारणा रहती है, कोई राय रहती है, उसके बारे में कोई सिद्धांत मैंने पहले से बनाया हुआ रखा होता है। तो मुझे यह बात स्पष्ट हो जानी चाहिए कि मैं शब्द से डर रहा हूँ, अवधारणाओं से डर रहा हूँ, या फिर तथ्य से डर रहा हूँ। मैं यदि तथ्य को बिल्कुल सामने देख लेता हूँ तो फिर उसे समझने जैसी कोई बात नहीं बचती। तथ्य तब साक्षात मेरे सामने होता है और मैं उससे निपट सकता हूँ। किंतु यदि मैं शब्द से भयभीत हूँ तब मुझे उस शब्द को समझना होगा, गहरे में जाना होगा कि वह शब्द अपने आप में क्या-क्या अर्थ समेटे हुए है। उदाहरण के लिए, कोई अकेलेपन से डरता है, कोई दर्द से डरता है, कोई अकेलेपन की पीड़ा से डरता है, तो निश्चित रूप से उस डर का वजूद इसलिए है क्योंकि उस व्यक्ति ने अकेलेपन को वास्तव में नज़र भर के देखा ही नहीं है। अकेलेपन के साथ संस्पर्श में वह कभी रहा ही नहीं है। यदि वह अकेलेपन के तथ्य को खुलकर देख ले तो वह जान जाएगा कि अकेलापन होता क्या है। किंतु उसके पास तो अकेलेपन के बारे में प्राप्त हुए ज्ञान पर आधारित कोई राय, कोई अवधारणा ही रहती है, और उसकी यही राय, यही अवधारणा, तथ्य के बारे में प्राप्त वही ज्ञान ही वह चीज़ है जो भय को पैदा कर रही है। तो कोई नाम दे देने का, किन्हीं शब्दों में बांध देने का, उस तथ्य को बताने हेतु कोई प्रतीक बना लेने का ही परिणाम होता है भय, अर्थात उस शब्द से स्वतंत्र और अलग वह कुछ नहीं है।
मान लीजिए कि अकेलेपन के लिए मुझमें एक प्रतिक्रिया होती है, यानी मैं कहता हूं कि कुछ न रह जाने से मुझे डर लगता है। तो क्या मैं सचमुच तथ्य से भयभीत हूं, या यह भय इसलिए जाग उठा है क्योंकि उस तथ्य के बारे में मुझे पहले से कोई जानकारी है, शब्द के रूप में, प्रतीक के रूप में या फिर छवि के रूप में। किसी तथ्य का भला कोई डर हो कैसे सकता है? जब मैं किसी तथ्य के रूबरू हो रहा होता हूं, तब मैं उसके संपर्क, संस्पर्श में होता हूं, उसे देख सकता हूं, उसका अवलोकन कर सकता हूं, और इसलिए वहां तथ्य का कोई भय नहीं रहता। जो चीज भय पैदा करती है वह है तथ्य के बारे में मेरी जानकारी, मेरी आशंका कि तथ्य ऐसा ऐसा हो सकता है। तो यह तो तथ्य के बारे में मेरी राय, मेरी अवधारणा, मेरा अनुभव, मेरा ज्ञान ही है जो भय को पैदा कर रहा है। जब तक तथ्य को शब्दों के आवरण में लपेटे रखा जाएगा, उसे कोई नाम देकर उसकी कोई पहचान बना दी जाएगी या उसका तिरस्कार कर दिया जाएगा, जब तक विचार एक अवलोकनकर्ता बनकर उस तथ्य के बारे में अपने निर्णय सुनाता रहेगा और भय तब तक बना ही रहेगा। विचार अतीत की उपज होता है, वह केवल शब्दों, प्रतीकों, छवियों और धारणाओं में अपना अस्तित्व रखता है, और विचार जब तक तथ्य को बड़ा करके देख रहा है या उसका रूपांतरण किए दे रहा है, तब तक भय तो रहेगा ही। तो यह मन यानी विचार प्रक्रिया ही है जो भय को पैदा करती है। विचार प्रक्रिया दरअसल शब्दों का प्रपंच है। आप शब्दों के बिना, प्रतीकों, छवियों और धारणाओं के बिना सोच ही नहीं सकते। ये छवियां, ये धारणाएं कुछ और नहीं बल्कि मन के पूर्वाग्रहों, उसकी प्राप्त जानकारियों और आशंकाओं का ही रूप स्वरूप होती हैं। ये छवियां, ये धारणाएं ही जब आगे बढ़कर तथ्य को ढक देती हैं, तब भय पैदा हो जाता है। भय से मुक्ति तभी मिलती है जब मन तथ्य को कोई अर्थ दिए बिना, कोई नाम दिए बिना और कोई लेबल लगाए बिना ही देखने में सक्षम हो जाता है।
यह एक बड़ा कठिन काम है, क्योंकि जो ही कोई एहसास, कोई प्रतिक्रिया, कोई चिंताकुलता हम में उठती है, त्यों ही मन उससे जुड़ जाता है, उसे कोई नाम दे देता है। ईर्ष्या की भावना का ईर्ष्या शब्द के साथ तादात्म्य कर दिया गया है। तो क्या यह संभव है कि हम किसी भावना का उसके नाम के साथ तादात्म्य न करें? उस भावना को, उस एहसास को कोई नाम दिए बिना ही उसे बस ध्यानपूर्वक देखें। किसी भावना या एहसास का नामकरण कर देने से उसमें निरंतरता आ जाती है। नामकरण उसे सबल बना देता है। भय की भावना को जब आप भय कह देते हैं तो आप उसे सबल कर देते हैं, लेकिन यदि आप उसे कोई नाम दिए बिना उसे ध्यानपूर्वक बस देखें तो वह आपके देखते ही देखते गायब हो जाएगा। अतः यदि कोई भय से पूरी तरह मुक्त होना चाहता है तो उसके लिए यह आवश्यक हो जाता है कि वह किसी भावना को कोई पहचान दे देने के, प्रतीकों के, छवियों और धारणाओं से उस भावनाओं को ढक देने के और तथ्यों का नामकरण कर देने के उस पूरे प्रपंच को समझे। यानी भय से मुक्ति तभी मिल सकती है जब हम स्वयं को जान लें, हमें आत्मज्ञान हो, स्वबोध हो। स्वबोध ही, आत्मबोध ही प्रज्ञा का आरंभ है और प्रज्ञा का आरंभ ही भय का अंत है।